StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों चंद्रयान 3 के सक्सेसफुल मिशन के बाद काफी समय से अंदेशा लगाया जा रहा था कि बहुत जल्द aditya l1 जो कि सूरज को लेकर मिशन है ये यहां पर भेजा जाएगा इसरो के द्वारा। लेकिन कब होगा क्या होगा ये अभी तक नहीं पता था। लेकिन मैं आपको बता दूं कल फाइनली इसरो ने इसके बारे में अनाउंस कर दिया है और कहा है कि सेकेंड ऑफ सितंबर को ये लॉन्च होगा। मतलब कि सूरज पर जो मिशन है वो पहली बार भारत भेजने वाला है। ये अपने आप में एक बहुत बड़ा मिशन होगा जिसके बारे में हम इस वीडियो के अंदर जानेंगे। एक एक चीजें मैं आपको बताऊंगा कि कितना दूर यहां पर भेजा जा रहा है, क्योंकि जाहिर सी बात है कि जब हम सूरज को मिशन को लेकर बात करते हैं तो जैसे चंद्रमा पर तो क्या था कि हमने वहां पर उसको लैंड कराया था, जाहिर सी बात है सूरज पर आप अभी तक कोई चीज लैंड नहीं करा सकते, it is not possible right now. लेकिन यहां पर मैं आपको डिटेल से बताऊंगा कि एग्जैक्टली क्या होने वाला है, क्या क्या चीजें होंगी, ये कितना लाभदायक होगा भारत के लिए, काफी कुछ जानने को है। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखना है आप सभी को, अगर आप यूपीएससी 2024 की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपके पास मौका है यहां पर, क्योंकि रक्षाबंधन जो सेल है 3 दिन का वो स्टार्ट हो चुका है। थर्टी फर्स्ट ऑफ अगस्त तक आपके पास टाइम है कि 3 live batches, pure English, pure Hindi, English, कोई भी आप ज्वाइन करना चाहते हैं हमारे वेबसाइट ऐप पर जाइए, कमेंट सेक्शन में इसका लिंक है, वहां पर जाकर यूज करना है कोड अंकित लाइव। ये कोड इस्तेमाल करने से आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलता है और आप इसके अंदर एनरोल करा पाते हैं। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं वो आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली हुआ क्या है। देखिए, Indian Space Research Organisation ISRO ने कल अनाउंस किया है कि aditya l1 जो मिशन है, जो कि भारत का पहला space based observatory, space based observatory का मतलब हुआ कि हम एक ऑब्जर्वेटरी भेज रहे हैं। ऑब्जर्वेटरी का मतलब होता है कि यहां पर जो कोई चीज ऑब्जर्व कर रहा है, मतलब यहां पर सन को ऑब्जर्व करने के लिए ये जो पूरा ऑब्जर्वेटरी है वो भेजा जाएगा और ये स्पेस में रहेगा लगातार। मतलब कि जो चंद्रयान 3 मिशन था वो तो चांद पर लैंड हो गया था, लेकिन ये लगातार स्पेस में बना रहेगा और सन को, सूरज को देखता रहेगा, उसको पढ़ता रहेगा, समझता रहेगा। और इसको लॉन्च किया जाएगा सेकेंड सितंबर को दोपहर में ग्यारह बजकर पचास मिनट पे। तो ये आपको ध्यान रखना है। और ऑब्वियस सी बात है, ये आंध्र प्रदेश का जो श्री हरिकोटा है वहां से लॉन्च होगा। P S L V C fifty seven के माध्यम से इसको लॉन्च किया जाएगा। और ये आप देख सकते हो, बोला गया इसरो के द्वारा कि जो सिटीजन्स हैं अगर इसको विटनेस करना चाहते हैं तो यहां पर रजिस्टर कर सकते हैं। आपने देखा होगा कि कई बार जो, जो भी यहां पर मिशन लॉन्च करते हैं तो यहां पर जो एक दर्शक होते हैं वो उसको देखते रहते हैं। तो यहां पर मैं आपको बता दूं कि श्री हरिकोटा में ही जो गैलरी है वो बनाई गई है पब्लिक के लिए, तो वहां पर जो भी लोग रहते हैं अगर आप जाना चाहते हो तो आप रजिस्टर कर सकते हो। अगर आपका ये फाइनलाइज होता आता है तो आप वहां पर जाकर इसको देख पाएंगे। खैर, यहां पर हम इस मिशन के ऊपर आते हैं कि ये मिशन है क्या एग्जैक्टली। देखो, aditya l1, इसका नाम ही आदित्य मतलब सूरज से रखा गया है कि ये सूरज को ऑब्जर्व करेगा क्लोज डिस्टेंस से। मतलब कि अभी जो हम पृथ्वी से देखते हैं सूरज को, उसको तो हम समझने की कोशिश करते हैं, लेकिन हम सूरज के और नजदीक जाएंगे। नजदीक जाने का यह मतलब नहीं है कि हम सूरज के अंदर घुस जाएंगे, ऐसा नहीं है। हम सूरज के और नजदीक जाने की कोशिश करेंगे और लगातार सूरज को ऑब्जर्व करेंगे। तो ये जो पूरा मिशन भेजा जा रहा है इसी को बोला गया है आदित्य L1। और इसमें L1 क्या है? बेसिकली L1 एक पॉइंट है जिसको L1 बोला जा रहा है, जिसका नाम, जिसको कहा जाता है लैग्रेंज पॉइंट, जिसके बारे में मैं आपको आगे यहां पर बताऊंगा। लेकिन मैं आपको एक और चीज बता दूं कि अगर आप में से कई लोग सोच रहे हैं कि जो हमने अभी चांद पर मिशन भेजा है उसमें कितना डिस्टेंस और ये जो आदित्य L1 जो हम मिशन भेज रहे हैं उसमें कितना डिस्टेंस होगा, तो मैं आपको सिंपल शब्दों में अगर आपको बताऊं तो यहां से चांद की जितनी दूरी है ना, जो हमने मिशन भेजा है उसका 4 टाइम्स ज्यादा हम दूर ये आदित्य L1 mission भेज रहे हैं, मतलब कि सूरज के और नजदीक भेज रहे हैं। अब आपको यहां पर और चीजें अच्छे से क्लियर हो जाएंगी कि L1 ये जो पॉइंट मैंने आपको बताया ये एग्जैक्टली होता क्या है, इसका मतलब क्या है, what is Lagrange point, इसका क्या मतलब हुआ। देखिए नासा के द्वारा जो डेफिनेशन दिया गया है वो ये है कि it is a position in space where the gravitational pull of two large masses precisely equals the centripetal force required for a small object to move with them. देखिए आप में से बहुत लोगों को यह चीज समझ में नहीं आई होगी, लेकिन बहुत सिंपल भाषा में आपको बता दूं, जैसे आप देख पा रहे होगे ये है आपका पृथ्वी, ये अर्थ हो गया आपका, ठीक है, और इसके चक्कर काट रहा है मून, ठीक है, चलो मून का यहां पर जरूरत नहीं है, लेकिन ये पृथ्वी है, ठीक है, और पृथ्वी के जस्ट अपोजिट में ये रहा आपका सूरज, ठीक है, बहुत तेज प्रकाश दे रहा है। तो क्या होता है कि हमारे स्पेस में कुछ ऐसे पॉइंट होते हैं जहां पर जो दो लार्ज मासेस के ग्रेविटेशनल फोर्स हैं उसको बैलेंस कर देता है। कहने का मतलब ये हुआ, आपको पता है कि जो पृथ्वी है उसका खुद का अपना ग्रेविटेशनल फोर्स है, उसी प्रकार से जो सूरज है जो इतना ज्यादा मास रखता है, ऑब्वियस सी बात है इसके पास तो और ज्यादा ग्रेविटेशनल फोर्स होगा, राइट। तो यहां पर क्या है कि दोनों का जो ग्रेविटेशनल फोर्स है उन दोनों को काउंटर करके कोई एक ऐसा पॉइंट होगा जहां पर अगर हम कोई भी वस्तु रख दें तो वो बैलेंस हो जाएंगी और वो इसके साथ साथ चलती रहेंगी। जैसे कि आपको पता है जो पृथ्वी है वो सूरज के चक्कर काटती रहती है, तो हम जो अपना यहां पर स्पेसक्राफ्ट जो हम मिशन भेज रहे हैं, आदित्य L1 जो हम भेज रहे हैं, वो ये L1 point पर भेज रहे हैं। ये जो L1 point यहां पर आप देख रहे हो ये किसके बीच में आता है? सूरज और पृथ्वी दोनों के बीच में। लेकिन जाहिर सी बात है ये पृथ्वी के ज्यादा नजदीक है क्योंकि सूरज का डिस्टेंस बहुत ज्यादा हो जाता है। तो इसलिए मैंने आपको कहा था कि सूरज का मिशन है, इसका मतलब ये नहीं है कि हम सूरज के अंदर ये भेज रहे हैं, ये सूरज के बाहर ही है। लेकिन यहां से अब खास बात इसकी क्या है? खास बात इसकी यह है कि जो हमारा मिशन यहां पर जाएगा उसको कोई भी इंटरप्शन नहीं होगा, मतलब वो 365 डेज 24/7 लगातार सूरज को यहां पर ऑब्जर्व करता रहेगा, लगातार वो यहां पर देखता रहेगा सूरज को। ये इसका मतलब हुआ। अब आप देखोगे जो L1 है ना, जो लैग्रेंज पॉइंट है, ये इस, ये नाम कहां से आता है? It is in the honour of Italian French mathematician Joseph Louis लैग्रेंज, और इन्होंने बेसिकली पांच इस तरह के पॉइंट बताए थे। ये आप देख सकते हो पांच पॉइंट कौन से हैं, एल वन हो गया, एल टू हो गया जो कि पृथ्वी के जस्ट इधर है, पीछे के साइड है, उसके बारे में भी मैं आपको आगे बताऊंगा। फिर एल थ्री हो गया, एल फोर हो गया, एल फाइव हो गया। तो यहां पर ये जितने पॉइंट है ना, ये क्या करते हैं कि जो दो मासेज हैं उसको काउंटर कर देते हैं, और वहां पर अगर आप कोई भी ऑब्जेक्ट रख दोगे तो वो बैलेंस हो जाएंगी, वो हिलेंगी नहीं वहां से। तो अब यहां पर आप में से कई लोग सोच रहे होंगे तो अगर हमें इसको काउंटर करना है, अगर हमें कोई चीज रखना है तो हम वहीं पर क्यों रखना है, हम क्यों नहीं इसको यहां पर रख देते। देखो इसमें फायदा क्या होता है, ये ये लैग्रेंज जो पॉइंट है अगर हम वहां पर चीज को रखते हैं तो इससे फायदा क्या होता है। इसका फायदा बेसिकली यह है कि मान लो हमारा आदित्य एल वन जो स्पेसक्राफ्ट है वो वहां पर गया, तो ऑब्वियस ही बात है ना, अगर हमें उसको मूव कराना है, ठीक है, अगर हमें मूव कराना है, टर्न कराना है, तो उसमें फ्यूल चाहिए होता है लगातार। तो मैंने आपको क्या बताया, अगर हम कोई ऑब्जेक्ट यहां पर रख देंगे तो हमें कुछ करने की जरूरत नहीं है। जैसे जैसे पृथ्वी यहां पर मूव करती जाएगी, ये ऑब्जेक्ट भी वैसे वैसे मूव करता जाएगा लगातार, और वो सूरज को देखता जाएगा। इस तरह से ये चलता रहेगा। आ रहा है समझ में? मतलब कि जैसे जैसे यहां पर चीजें मूव करेंगी नेचुरल तरीके से होगा, हमें कोई फ्यूल का इस्तेमाल करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि अगर हम फ्यूल का इस्तेमाल करते और इसको लगातार घुमाते रहते स्पेस के अंदर मूव करते रहते तो यहां पर हमारा फ्यूल यूज हो जा और वो कभी ना कभी खत्म हो जाता। लेकिन यहां पर क्या कभी फ्यूल खत्म होगा? नहीं होगा, क्योंकि लगातार यहां पर चलती रहेंगी चीजें और बहुत कम फ्यूल की आवश्यकता पड़ेगी। इसी की वजह से यह बहुत खास हो जाता है। और साथ ही साथ इन सभी लैग्रेंज पॉइंट में एल वन की खास बात क्या है, एल वन की खास बात यह है कि विदाउट एनी डिसरप्शन 24/7 ये सूरज की तरफ निगरानी कर सकता है, उसको देख सकता है, ऑब्जर्व कर सकता है कि सूरज में क्या चेंज हुआ, क्या बदलाव हुआ, वहां पर क्या हो रहा है, वो वही हम स्टडी करने बेसिकली जा रहे हैं। और यहां पर मैं आपको एक और इंटरेस्टिंग चीज बता दूं, आप में से अगर कई लोग सोच रहे हो कि क्या L1 पॉइंट पर इस समय कोई ऑब्जर्वेटरी है, मतलब आदित्य L1 तो हम भेजेंगे लेकिन वहां पर क्या ऑलरेडी कुछ मौजूद है? जी हां बिल्कुल, यूरोपियन स्पेस एजेंसी के द्वारा भेजा हुआ ये ऑब्जर्वेटरी है जिसका नाम है सोहो। इसका मतलब होता है solar and heliospheric observatory satellite. वो ऑलरेडी वहां पर है और वो भेजा गया है यूरोपियन स्पेस एजेंसी के द्वारा। उसी प्रकार से मैं आपको एक और इंटरेस्टिंग चीज बता दूं, L2 पॉइंट पर अगर आप देखोगे तो आपने सुना होगा जेम्स वेब टेलीस्कोप के बारे में, तो वो ऑलरेडी इस समय L2 पॉइंट पर है। वो L2 पॉइंट पर क्यों है? क्योंकि ये आप देख सकते हो, ये है आपका जेम्स वेब टेलीस्कोप। अब इसका काम क्या होता है? इसका काम है कि स्पेस के अंदर, मतलब कि पूरे यूनिवर्स में, ब्रह्मांड में नजर रखता रहे, कहीं कोई प्लैनेट है क्या, दूसरे ग्रह में कहीं कोई हमें यहां पर डिस्कवरी होती है, बहुत सारे प्लैनेट्स और, और, और जो स्टार हैं उसकी डिस्कवरी ये आपको जेम्स वेब टेलीस्कोप करके देगा। तो इसमें बेसिकली हमें क्या चाहिए कि सूरज की रोशनी यहां पर नहीं आनी चाहिए, और इसीलिए आप देखोगे यहां पर सन शील्ड बनाया हुआ है, और इसी की वजह से इसको हमने L2 पर रखा है। क्यों? L2 पर रखने से आप देखोगे सूरज की रोशनी यहां पर कम आएगी और जो पृथ्वी का हीट है और जो सूरज का हीट है उसको रोकने के लिए मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया कि यह शील्ड लगाया गया है ताकि स्पेस को यह अच्छे से ऑब्जर्व कर सके।
अब इसके अलावा एक और इंटरेस्टिंग चीज मैं आपको बताता हूं कि जो आदित्य एल वन मिशन जाएगा वो किस तरीके से जाएगा, क्योंकि आपने देखा होगा ना जो मून वाला मिशन हमने भेजा था वो हमने पिछले महीने भेजा था और इस तरह से वो पृथ्वी के ऑर्बिट किया था। उसने पहले यहां पर जो स्पीड है उसको लेने की कोशिश की थी और फिर हमने उसको सॉरी ये ये रहा अर्थ, यहां पर हमने इसको स्पीड लेने की कोशिश की और उसके बाद हमने उसको मून पर भेजा और मून पर भेजा तो उसको डी ऑर्बिट किया। उसी प्रकार से यहां पर जो आदित्य एल वन मिशन है ये भी पृथ्वी से लॉन्च होगा और वो पहले पृथ्वी के चक्कर लगाएगा थोड़ा सा, ताकि उसको एक स्पीड मिल सके, और जब स्पीड मिल जाएगा तब हम इसको दूर भेज देंगे 1.5 मिलियन किलोमीटर। जो एल वन है ना, पृथ्वी से एल वन का जो पॉइंट है वो 1.5 किलोमीटर है और फिर इसको हम एल वन पॉइंट में डाल देंगे और ये इस तरह से एल वन पॉइंट के चक्कर काटता रहेगा। समझ में आ रहा है? और ये एल वन पॉइंट के ही चक्कर काटेगा ताकि वो सूरज को लगातार ऑब्जर्व कर सके। और आप देख सकते हो ये है हमारा आदित्य एल वन जो स्पेसक्राफ्ट हम भेज रहे हैं। जब ये बंद रहेगा तो कुछ इस तरह से दिखेगा और जब ये एल वन पॉइंट पर पहुंच जाएगा तब इसका जो सोलर पैनल है आप देख सकते हो इस तरह से ये खोल दिया जाएगा ताकि ये वर्क कर सकें और जो डेटा वगैरह है वो हमें सेंड कर सके। अब क्वेश्चन ये है कि ये आदित्य एल वन क्या चीजें स्टडी करेगा। देखो हमें क्या पता करना है सूरज के बारे में, क्योंकि मैं आपको बता दूं अभी भी सूरज के बिहेवियर को लेकर उसके बारे में बहुत कम जानकारी है हमारे पास। सूरज के अंदर और क्या-क्या चीजें हैं, कितने लेयर्स हैं, वो हमें पता नहीं है। मैं आपको बता दूं हम अभी के लिए सूरज को का जो लेयर ऑब्जर्व कर पाते हैं, जो डीपेस्ट लेयर है उसको कहा जाता है यहां पर फोटोस्फीयर, ठीक है, हम फोटोस्फीयर को ऑब्जर्व कर पाते हैं। तो जो आदित्य एल वन है वो फोटोस्फीयर ये वाला जो लेयर है उसको पहले स्टडी करेगा और फिर इसके अलावा उसके आउटर में 400 किलोमीटर से लेकर 1200 किलोमीटर के बीच में ये क्रोमोस्फीयर है, ये वाला लेयर, ठीक है, क्रोमोस्फीयर को स्टडी करेगा। और जो सबसे आउटर लेयर है इसको कहा जाता है कोरोना, उसको यहां पर स्टडी करेगा। मतलब कि सूरज के जो लेयर्स होते हैं ना उसको स्टडी करने की कोशिश करेगा। और टोटल पेलोड्स अगर आप देखोगे आदित्य एल वन में जो इंस्ट्रूमेंट लगाए गए हैं उसकी संख्या है टोटल 7। और ये 7 में ऐसा नहीं है कि सारे सातों के सातों इंस्ट्रूमेंट जो है वो सूरज को ही ऑब्जर्व करेंगे। देखो 7 में से 4 इंस्ट्रूमेंट ऐसे लगाए गए हैं जो सूरज को ऑब्जर्व करेंगे और इसमें से 3 ऐसे इंस्ट्रूमेंट है जो एल वन पॉइंट को ऑब्जर्व करेंगे। मतलब कि एल वन पर क्या हो रहा है, यहां पर क्या हो रहा है उसको भी ऑब्जर्व किया जाएगा। और जो 4 इंस्ट्रूमेंट है वो सूरज को ऑब्जर्व करेंगे। I hope कि यहां तक चीजें आपको समझ में आ जाए आ गई होंगी, क्योंकि मैं आपको इंस्ट्रूमेंट के बारे में भी यहां पर आगे बताऊंगा। ये आप देख सकते हो यहां पर जो 4 पेलोड जो सूरज को ऑब्जर्व करेंगी उनके नाम क्या क्या हैं। विजिबल एमिशन लाइन कोरोनोग्राफ, ठीक है, ये एक हो गया। फिर दूसरा है solar ultraviolet imaging telescope suit जिसको बोला गया है वो होगा। फिर तीसरा है solar low energy x-ray spectrometer और चौथा है high energy L one orbiting x-ray spectrometer. तो ये जितने भी चारों हैं ये बेसिकली सूरज के जो लेयर्स हैं उसके बिहेवियर को स्टडी करने की कोशिश करेंगे। और जो बाकी के 3 हैं, जो एल वन वाला जो पॉइंट मैंने आपको बताया था उसको स्टडी करेगा। और ये, ये 3 कौन कौन से हैं अगेन आप देख सकते हो, Aditya solar wind particle experiment, plasma analyser package for Aditya, advance tri axial high resolution digital magnetometers. तो ये आपको ध्यान में रखना है। टोटल सेवन पेलोड्स हैं। अब फाइनल क्वेश्चन ये है कि आखिरकार सूरज को हमें स्टडी करने की क्या जरूरत है, ये फाइनल क्वेश्चन है। सब कुछ मैंने आपको बता दिया। देखो क्या होता है ना कि स्पेशली अगर हम सोलर, अगर हम बात करें सोलर सिस्टम के बारे में, या फिर कोई भी अगर आप देखोगे जो, जो आपका गैलेक्सी होता है, और गैलेक्सी में आपको पता है उसका एक पेरेंट स्टार होता है। तो हमारा पेरेंट स्टार क्या है? हमारा जो स्टार है सोलर सिस्टम का वो है सन, जिसको हम सूरज कहते हैं, राइट। तो हमारा प्लैनेट का बिहेवियर और जो एक्सो प्लैनेट होते हैं सोलर सिस्टम के बाहर जो प्लैनेट हैं, ये जितने भी प्लैनेट्स हैं जो भी कुछ हैं, उसका जो इवोल्यूशन है वो कहीं ना कहीं गवर्न होता है उसके पेरेंट स्टार से। मतलब हमारे सोलर सिस्टम में जो भी कुछ हो रहा है और जो भी कुछ आगे होगा वो काफी हद तक सूरज के ऊपर डिपेंड करेगा। तो इसी की वजह से हमें सूरज के बारे में, सूरज का जो वेदर है, जो उसका एनवायरमेंट इंपैक्ट होगा पृथ्वी पर, आपने पढ़ा होगा ना सूरज का जो सोलर फ्लेयर्स वगैरह होते हैं, आपने सुना होगा, इस तरह से जो सोलर स्टॉर्म होता है वो पृथ्वी पर आता है और जिसकी वजह से पृथ्वी पर डिसरप्शन हो सकता है, हमारे जो सैटेलाइट हैं वो इंटरप्ट हो सकते हैं। आपने सुना होगा नदर्न लाइट्स के बारे में, जो नदर्न हेमिस्फीयर में पोल पर, स्पेशली जो आइसलैंड वगैरह एरिया वगैरह हो गया, वहां पर इस तरह की चीजें हमें देखने को मिलती हैं। नॉर्वे, स्वीडन में वहां पर जो नदर्न लाइट्स है वो हमें देखने को मिलता है। तो ये सारी चीजें बेसिकली जो सोलर स्टॉर्म है वहीं से आता है। और साथ ही साथ मैं आपको यह भी बता दूं, पृथ्वी पर जो भी सोलर स्टॉर्म पहुंच रहा है ना, जो सूरज का जितना भी एनर्जी है जो पृथ्वी पर पहुंच रहा है वो L1 पॉइंट होकर गुजरता है। आ रहा है आपको समझ में? तो हमें L1 पॉइंट को भी समझने की जरूरत है और सूरज को भी समझने की जरूरत है। तो इसी की वजह से आप कह सकते हैं जो Aditya L1 mission है, it is perfect for India. और ये अगर सक्सेसफुल होता है और हमें कोई नई जानकारी मिलती है तो अगेन स्पेस सेक्टर के अंदर भारत का और ज्यादा जो नाम है वो तेजी से बढ़ता जाएगा। आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा। यहां पर इसके बारे में सब कुछ डिटेल से मैंने आपको बताया। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हो हमारे सोलर सिस्टम में कौन से प्लैनेट को ब्राइटेस्ट प्लैनेट कहा जाता है? इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहां पर स्टोरीज में डालता रहता हूं। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, यूपीएससी की अगर आप तैयारी कर रहे हो, just use the code Ankit live to get maximum discount. And I hope की वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।